Good morning friends, जय Shri Krishna. Welcome to another video. मैं अभिलाषा Indian flavours में आपका स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ Stuffed Garlic bread. देखिए कितना सुंदर लग रहा है, मुंह में पानी आ रहा है ना एकदम देखने से ही। मैं आपको दिखाती हूँ एक। देखिए फ्रेंड्स कितना सुंदर लग रहा है, साइड से भी देखिए और पीछे से देखिए कितने अच्छे से हमारा Garlic bread बेक हुआ है। मैं तोड़ के दिखाती हूँ एक। देखिए कितने अच्छे से चीज़ पुल हो रहा है। वाह, देखिए फ्रेंड्स कितना सुंदर लग रहा है। तो फ्रेंड्स आप भी ऐसा ही Garlic bread बनाना चाहते हैं तो चलिए बनाना शुरू करते हैं अपना stuffed garlic bread.
Stuffed garlic bread बनाने के लिए सबसे पहले हम yeast को एक्टिवेट करेंगे। इसके लिए मैंने एक खाली कटोरी ली है, इसमें हम डाल देंगे आधा cup पानी। ये लुक warm water है, यानी कि गुनगुना पानी है। डाल देते हैं कटोरी के अंदर और इसमें डाल देते हैं एक चम्मच मैंने लिया है dry yeast, डाल देते हैं। और इसी चम्मच से मैं एक चम्मच चीनी डालूंगी, एक चम्मच चीनी, क्योंकि जो dry yeast है वो जो एक्टिवेट होती है वो sugar खा के ही एक्टिवेट होती है। एक्टिवेट होने के लिए इसको हमें फूड देना है, तो इसका जो फूड होता है वो sugar होता है। तो एक चम्मच sugar. पानी आपका यहाँ पे एकदम लुक वार्म होना चाहिए, बहुत ज़्यादा गर्म भी नहीं होना चाहिए और बहुत ज़्यादा ठंडा भी नहीं होना चाहिए। इसको रख देते हैं दस मिनट के लिए ताकि हमारी yeast एक्टिवेट हो जाए। देखिए फ्रेंड्स हमारी yeast एक्टिवेट हो गई है और ये साइज में देखिए डबल हो गई है। अब हम इससे अपना आटा लगाएंगे। Garlic bread का डो लगाने के लिए मैंने एक यहाँ पे खाली बर्तन लिया है। इसके अंदर हम डालेंगे दो cup maida, एक cup और ये दो cup. मैंने दो cup maida लिया है। मैदे में हम डालेंगे आधा चम्मच नमक और ये मैंने लहसुन लिया है जिसको मैंने कद्दूकस कर लिया है। मैं इसके अंदर डबल Garlic टच दूंगी तो इसलिए मैं इसके अंदर दो बार Garlic डालती हूँ। इसकी stuffing जो उसमें भी डालूंगी और जो हम डो बना रहे हैं उसमें भी डालेंगे। तो ये मैंने कुछ लहसुन की कलियां ऐसे कद्दूकस कर ली हैं, ये भी डाल देते हैं। इससे हमारा जो डो बनेगा ना उसमें भी Garlic का बहुत अच्छा टेस्ट आएगा, फ्लेवर आएगा। डाल देते हैं, एक बार मिला लेते हैं अच्छे से। और देखिए हमारी yeast एक्टिवेट होके डबल हो गई है। ये कटोरी से भी बाहर निकलने वाली हो रही है। अगर हम इसको पाँच मिनट के लिए और रख देंगे तो ये कटोरी से बाहर निकलना शुरू हो जाएगा। देखिए डाल देते हैं इसको भी अपना डो लगाने के लिए।
अगर आपके यीस्ट में ऐसे झाग होके वो डबल नहीं हो रहा है, इसका मतलब आपके यीस्ट अभी एक्टिव नहीं है। मिला लेते हैं इन चीज़ों को। देखिए कैसे क्रमल हो गया है, है ना। अब इसके अंदर हम डालेंगे पानी। पानी से इसका डो लगाएंगे। मैंने यहाँ पे रूम टेम्परेचर पानी लिया है, ना तो ये ठंडा है ना ही बहुत गर्म है। लगाते हैं इससे अपना आटा। हमें इसका सॉफ्ट डो बनाना है, बहुत हार्ड नहीं चाहिए हमारे को। थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे पानी और एक चिपचिपा डो बनाना है हमारे को। देखिए डो हमारा रेडी है और ये थोड़ा चिपचिपा है, लेकिन अभी इसके अंदर ग्लूटन नहीं है। जैसे कि हम इसको ऐसे पकड़ के ऐसे खींचेंगे तो देखिए इसके अंदर ग्लूटन नहीं है। ग्लूटन का मतलब ये ऐसे खींचेगा रबड़ के जैसे। जब तक हम इसको पाँच मिनट के लिए अच्छे से गूंद लेते हैं। हमने पाँच मिनट के लिए इसको अच्छे से गूंद लिया है। अब देखिए इसके अंदर हम देखते हैं कि कितना स्ट्रेच आया है, ग्लूटन आया है या नहीं। देखिए इसके अंदर अच्छे से ग्लूटन आ गया है, ये अच्छे से हो गया है। इसके अंदर हम दो चम्मच तेल डाल देते हैं। अगर आपके पास यहाँ पे ऑलिव ऑयल है तो आप ऑलिव ऑयल का यूज़ करें। मेरे पास रिफाइंड ऑयल है तो इसमें रिफाइंड ऑयल यूज़ कर रही हूँ। मिला लेते हैं अच्छे से इसको। तेल हमने इसके अंदर अच्छे से मिला दिया है। अब इसको हम ऐसे डक करेंगे। इसको ऐसे करने को डक बोलते हैं। इसको पूरा ऊपर से हम प्लेन कर देंगे और यहाँ से ऐसे ऐसे इसको फोल्ड करते जाएंगे और एक ऐसा बड़ा सा गोला बना लेंगे। नीचे से ऐसा हो जाएगा सारा। हमने ऐसे यहाँ से बंद कर दिया है और ऊपर से प्लेन कर दिया है। इसको अब हम रख देते हैं फूलने के लिए कम से कम भी आधा घंटे के लिए। अगर आपके पास ज़्यादा टाइम है तो कम से कम घंटे के लिए रखें। मैं इसको सिर्फ आधा घंटे के लिए रखती हूँ। रख देते हैं इसके अंदर। थोड़ा सा तेल लगा देते हैं इसके चारों तरफ। और मेरे पास ये पॉलीथीन है तो पॉलीथीन से मैं इसे ढक दूंगी। पॉलीथीन एकदम साफ है, नया है, मैंने इसको वॉश करके रख लिया था। इसको ढक देते हैं और रख देते हैं आधा घंटे के लिए। अगर आपके पास क्लिंग फिल्म है तो आप उससे रैप करते हैं। मेरे पास वो नहीं है इसलिए मैं यहाँ पे पॉलीथीन का यूज़ कर रही हूँ। पॉलीथीन को ढक दिया है, इसको रख देते हैं आधा घंटे के लिए रेस्ट पे।
देखिए फ्रेंड्स, हमारे डो को रखे हुए आधा घंटा हो गया है। देखते हैं, देखिए ये साइज़ में डबल हो गया है और कितना ज़्यादा दिख रहा है। देखो फ्लफ़ी, इसके ऊपर आपको छोटे छोटे बबल से दिख रहे हैं ना। ये हमारा अच्छे से फर्मेंट हो गया है। देखते हैं, वाह, देखिए इसके अंदर हम अब पंच करेंगे और इसकी सारी हवा निकाल के इसको एक बार अच्छे से मसल लेते हैं। अपने डो को एक क्लीन सरफेस पे निकाल लेते हैं। इसके ऊपर थोड़ा सा maida डस्ट कर देते हैं। ये एकदम क्लीन है, मैंने इसको अच्छे से क्लीन कर दिया है। इसके ऊपर अपने डो को रख के मसल लेते हैं। देखिए, हमने इसको अच्छे से चिकना कर लिया है। अब इसके हम इक्वल साइज़ के चार भाग कर लेंगे। देखिए, हमने अपने डो के इक्वल साइज़ के हमने चार डो बनाए हैं। इनको भी ऐसे ही हम डक कर लेते हैं। हमने इसके ऊपर थोड़ा सा तेल लगाया है ताकि ये आसानी से हैंडल हो। देखिए, डो हमारा बन के रेडी है। ऐसे ही हम सभी का बना लेते हैं। देखिए, चारों हमने पेड़ी बना दी हैं। इसको हम रख देते हैं दस मिनट के लिए सेट होने के लिए। जो हमारी पॉलीथीन थी उसी से हम ऐसे ढक देते हैं और इसको दस मिनट के लिए रख देते हैं। और जब तक ये रेस्ट हो रहा है तब तक हम अपनी stuffing की तैयारी कर लेते हैं और अपने oven को भी प्रीहीट कर लेते हैं। Garlic bread की stuffing करने के लिए मैंने एक खाली बोल लिया है। इसके अंदर हम डाल देंगे बारीक कटी हुई शिमला मिर्च और ये लिया है मैंने बॉईल किया हुआ कॉर्न, sweet corn, ये भी डाल देते हैं। और Stuffed Garlic bread है तो हम इसके अंदर चीज़ ले रहे हैं। ये मैंने mozzarella cheese ली है, इससे पुल बहुत अच्छा आता है। अगर आपको पुल नहीं चाहिए है चीज़ के अंदर तो आप यहाँ पे कौन सा भी चीज़ यूज़ कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे mozzarella cheese यूज़ किया है। डाल देते हैं ये भी। मैंने यहाँ पे डेढ़ कटोरी का इस्तेमाल किया है चीज़ का। एक कटोरी मैंने डाल दी है, ये आधा कटोरी और डेढ़ कटोरी मैंने यहाँ पे चीज़ लिया है। और साथ ही हम डालेंगे इसके अंदर mixed herb, Chilli flakes और oregano. इन सब चीज़ों को अच्छे से मिला लेते हैं। Stuffing हमारी रेडी है। अब हम Garlic butter बना लेते हैं। Garlic butter बनाने के लिए मैंने यहाँ पे melted butter लिया है। जैसे कि मैंने आपसे पहले ही कहा था कि मैं इसमें दो प्रकार से लहसुन का इस्तेमाल करूँगी। एक तो मैंने डो के अंदर डाला है कद्दूकस करके, दूसरा हम डाल रहे हैं बटर के अंदर बारीक कटा हुआ लहसुन और लिया है बारीक कटा हुआ हरा धनिया, ये भी डाल देते हैं इसके अंदर। बहुत अच्छा फ्लेवर, बहुत अच्छी खुशबू आएगी इन दोनों चीज़ों से हमारे बटर के अंदर। मिला लेते हैं इन दोनों चीज़ों को। इसमें नमक वगैरह कुछ डालने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि जो हमारा बटर है वो तो सॉल्टेड है और ऊपर से हम oregano वगैरह सब डालेंगे। इसको भी हम रख देते हैं साइड में और अपने oven को प्री हीट कर लेते हैं। मैं यहाँ पे अपना होममेड oven बना रही हूँ, जिसके लिए मैंने एक कढ़ाई रखी है गैस के ऊपर। इसके अंदर हम नमक डाल देते हैं।
ये नमक आपको कुछ काला लग रहा होगा क्योंकि इसको मैं पहले भी इस्तेमाल कर चुकी हूँ, इसलिए ये ऐसे रंग का दिख रहा है। गैस को ऑन कर लेते हैं। बारिश के दिनों में क्या होता है ना कि नमक सीलन मान जाता है। oven में जब हम नमक डालते हैं कढ़ाई में तो इसको थोड़ा सा पहले गर्म कर लें नमक को। अच्छे से नमक को हम चला चला के पाँच मिनट के लिए गर्म कर लेते हैं। देखिए नमक हमारा अच्छे से दानेदार हो गया है, इसका मतलब ये रेडी है। इसको अच्छे से फैला देते हैं और इसको प्रीहीट होने देते हैं। गैस की फ्लेम को हम यहाँ पे मीडियम रखेंगे। इसके ऊपर मैं ये स्टैंड रख रही हूँ, इसके ऊपर हम अपना बर्तन रखेंगे और इसको ढक देते हैं। ये मेरे पास थाली है, थाली को मैं ऐसे ढक्कन के लिए यूज़ कर रही हूँ और इसको 10 मिनट के लिए प्रीहीट होने देते हैं। जब तक फ्रेंड्स हमारा oven प्रीहीट हो रहा है तब तक हम अपना Garlic bread बना लेते हैं। इस पे हम थोड़ा सा सूखा maida डस्ट कर लेते हैं और इसको रख देते हैं और बनाते हैं अपना Garlic bread. बेल लेते हैं इसको। Garlic bread को हम ज़्यादा पतला नहीं बेलेंगे, थोड़ा सा मोटा ही रखेंगे। देखिए इसको हमने बेल लिया है और ये मोटा भी है, इससे पतला हम इसको नहीं करेंगे। इसके ऊपर जो हमने बटर बनाया था Garlic butter और coriander से, यानी कि धनिया पत्ते से, इसको लगाते हैं इसके ऊपर। और अब हम साइड में ऐसे stuffing को डाल देते हैं। Stuffing हमने डाल दी है, इसको ऐसे बंद कर देते हैं। और इसके जो किनारे हैं ना, इसको अच्छे से पिंच करके हम सील करेंगे। अच्छे से सील करें। ये जो स्टेप है फ्रेंड्स, ये बहुत ज़रूरी है सील करना, नहीं तो क्या होता है कि जब बेक करेंगे ये सारा चीज़ जो है मेल्ट होके बाहर आ जाता है। तो इसको अच्छे से पिंच करके इसको हम ऐसे सील कर देते हैं। हल्का हल्का अंदर की तरफ ऐसे फोल्ड कर देंगे और पिंच कर देंगे। देखिए कितना सुंदर लग रहा है हमारा। ये मैंने केक टिन लिया है, मैं इसको केक टिन में डाल के बेक करूँगी। इस पे मैंने हल्का हल्का बटर लगाया है, लेकिन थोड़ा सा मैदे को ऐसे डस्ट कर देंगे। रख देते हैं इसके ऊपर अपने Garlic bread को और इसके ऊपर हमारा बटर जो है वो लगा देते हैं। देखिए बटर भी हमने लगा दिया है। इसके ऊपर हम Chilli flakes स्प्रिंकल करेंगे, mixed herb भी थोड़ा सा स्प्रिंकल करते हैं। अब हम डालेंगे oregano. अब इसको हम ब्रेड स्टिक वाला हल्का हल्का कट देंगे, बिल्कुल हल्का सा कट देना है हमारे को, अंदर तक कट नहीं लगाना है।
देखिए, हमने इसके ऊपर कट लगा दिया है। अब इस बर्तन को हम अपने oven में रखते हैं बेक करने के लिए। हमारा oven भी अच्छे से प्रीहीट हो गया है। हमारा oven अच्छे से प्रीहीट है। अच्छा सा धुआं निकल रहा है इसके अंदर, बहुत अच्छा गर्म है। इसके अंदर हम अपना ये बर्तन रख देते हैं और ढक्कन को लगा देते हैं और 15 से 20 मिनट के लिए इसको अच्छे से बेक होने देते हैं, या फिर जब तक हम इसको बेक करेंगे जब तक कि हमारे Garlic bread के ऊपर अच्छे से ब्राउन कलर ना आ जाए। जैसे हमने बनाया है ऐसे ही हम, हम दूसरा वाला बना लेते हैं। रेडी है हमारा दूसरा वाला भी Garlic bread. देखिए फ्रेंड्स, Garlic bread को रखे हुए हमको आधा घंटा हो गया है। मैंने इसके ऊपर तवे को ऐसे गर्म करके लोहे का तवा और इसके ऊपर ऐसे रख दिया है, क्योंकि ऊपर से कलर ही नहीं आ रहा था। और अब देखिए कितना अच्छा कलर आया है। आप भी फ्रेंड्स अगर कढ़ाई में बेक कर रहे हैं और ऊपर से क्रिस्प नहीं हो रहा है तो तवे को अच्छा फुल तेज गरम करके इसके ऊपर रख दीजिए ऐसे, और बहुत अच्छा हमारे Garlic bread पे कलर आ गया है। इसको हम निकाल लेते हैं और सर्व करते हैं। निकाल लेते हैं इसको। देखिए अच्छे से कलर आ गया है और अच्छे से क्रिस्प भी हो गया है। निकाल लेते हैं इसको। देखिए हमने अपने Garlic bread को निकाल लिया है। इसको हम पीसेस में कट कर लेते हैं। देखिए हमने अपने Garlic bread को अच्छे से कट कर लिया है और कितना क्रिस्पी है। देखिए मैं दिखाती हूँ आपको। देखिए कितना अच्छा कलर आया है और बैक साइड से भी देखिए कितना अच्छा हमारा सिका है, है ना एकदम टेस्टी। और ऐसे ही अब हम दूसरे वाला भी रख देते हैं इसके ऊपर बनने के लिए। मैदे को डस्ट कर देते हैं और अपने Garlic bread को रख देते हैं, butter लगा देते हैं इसके ऊपर। ऊपर से डाल देते हैं Chilli flakes, mixed herb और oregano. हल्का हल्का कट देंगे। हमने इसके ऊपर कट लगा दिया है। अब इस बर्तन को हम अपने oven में रखते हैं बेक करने के लिए और इसको भी बेक कर लेते हैं अपनी kadai में। लीजिए फ्रेंड, रेडी है हमारा stuffed garlic bread Domino's style में। फ्रेंड्स आप भी इसको घर में ट्राई ज़रूर करें, बना के देखें और खाएं, और सच में फ्रेंड्स सभी को बहुत पसंद आएगा। और अगर आपको ये मेरी रेसिपी अच्छी लगी है फ्रेंड्स तो प्लीज़ मेरे channel को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.